नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes चैनल। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को NCERT book class twelfth English prose chapter four the homecoming का पार्ट टू का हिंदी में अनुवाद मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर आप लोग पार्ट वन नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से देख लीजिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें। Phatik patience was already excited. Phatik का धैर्य पहले ही जवाब दे चुका था। He could not hear this injustice. वह गलत बात को नहीं सुन सकता था। He rushed at Makhan and hammered him with blow. वह माखन की तरफ दौड़ा और यह कहते हुए टेक डेट उस पर वार कर दिया। ही क्राइड, वह चीखा, and that and that for telling lies, और ले और ले झूठ बोलने के लिए। His mother took Makhan side in a moment and pulled Phatik away. उसकी माँ ने उसी क्षण माखन की तरफदारी की और फटिक को चीखते हुए beating him with her hand अपने हाथों से पीटने लगी। When Phatik pushed her aside, जब फटिक ने उन्हें अपने से अलग किया तो शी साउंडेड आउट, वह चीखी, what you little villain, क्या अरे दुष्ट, क्या तू अब would you hit your own mother, अपनी माँ को भी धक्का देगा। It was just at this critical juncture that the grey haired stranger arrived. उसी जटिल परिस्थिति में एक सफ़ेद बालों वाला अजनबी वहां आ पहुंचा। He asked what the matter was. उसने पूछा कि क्या बात है। Phatik looked sheepish and ashamed. Phatik डरा और शर्म से देखने लगा। Mother stepped back and looked at the stranger. लेकिन जब उसकी माँ ने पीछे मुड़कर उस अजनबी को देखा, her anger was changed to surprise, तो उसका गुस्सा आश्चर्य में बदल गया। For she recognized her brother, क्योंकि उसने अपने भाई को पहचान लिया था। एंड क्राइड, और बोली, why Dada where have you come from, क्यों दादा आप कहाँ से आए हैं। As she said this word, यह शब्द कहते कहते हुआ, she bowed to the ground and touched his feet, वह जमीन पर झुकी और उनके पैर छुए।
Her brother had gone away soon after she had married and he had started business in Bombay. जैसे ही उनकी शादी हुई थी, उनके भाई चले गए थे और उन्होंने बॉम्बे में अपना व्यवसाय शुरू कर दिया था। His sister had lost her husband while he was in Bombay. जब वह बॉम्बे में थे तो उनकी बहन के पति की मृत्यु हो गई थी। Bishambar had now come back to Calcutta and had at once made inquiries about his sister. Bishambar अब कलकत्ता वापस आ गए थे और तुरंत उन्होंने अपनी बहन के बारे में पूछा था। He had then hastened to see her as soon as he found out where she was. और जैसे ही उन्हें अपनी बहन के बारे में पता चला, वह उनसे मिलने चले आए थे। Next few day were full of rejoicing. अगले कुछ दिन बड़ी प्रसन्नता से बीते। The brother asked after the education of the two boys. भाई ने दोनों लड़कों की शिक्षा के बारे में पूछा। He was told by his sister that Phatik was a perpetual nonsense. उसने बताया कि फटिक तो बिल्कुल बेकार है। He was lazy. वह कामचोर, कहना न मानने वाला, डिसोबीडिएंट एंड वाइल्ड और उपद्रवी था। But Makhan was as good as gold. लेकिन माखन सोने के समान अच्छा था। As quiet as a lamb. वह भेड़ के बच्चे के समान सज्जन। And very fond of reading. और पढ़ने में भी मन लगाने वाला था। Bishambar kindly offered to take Phatik off his sister hands. Bishambar ने दयालुता से फटिक को अपनी बहन से अपने साथ ले जाने को कहा। And educate him with his own children in Calcutta. और अपने बच्चों के साथ कलकत्ता ले जाकर पढ़ाने की बात कही। The widowed mother readily agreed. विधवा माँ तुरंत मान गई। When his uncle asked Phatik if he would like to go to Calcutta with him, जब फटिक के मामा ने उसे अपने साथ कलकत्ता ले जाने की बात कही तो उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। His joy knew no bounds and he said, और वह बोला, ओह यस अंकल, ओ हाँ मामा जी, in a way that made it quite clear that he meant it. एक तरीके से ऐसा लगता था कि जैसे वो यही चाहता है।
It was an immense relief to the mother to get rid of Phatik. माँ के लिए फटिक से छुटकारा पाना अत्यधिक आरामदायक था। She had a perused again the boy and no love was lost between the two brother. दोनों भाइयों में कोई प्यार न होना उनके मन को क्षति पहुंचाता था। She was a daily fear that he would either drown Makhan some day in the river. उनके मन में हमेशा यह डर बना रहता था कि किसी दिन वह माखन को नदी में न डुबो देगा। Or break his head in a fight, या लड़ाई में उसका सिर फोड़ देगा। Or run him into some danger or other, या उसे किसी न किसी खतरे में फंसा देगा। At the same time she was somewhat discouraged to see Phatik's extreme eagerness to get away. साथ ही वह फटिक की जाने की उत्सुकता को देखकर निराश भी रहती थी। Phatik as soon as all was settled, Phatik जब सब कुछ निश्चित हो गया, kept asking his uncle every minute when they were to start, तो बार बार अपने मामा से पूछने लगा कि कब चलेंगे। He was on pins and needles all day long with excitement and lay awake most of the night. वह पूरे दिन फफूलित और तैयार रहता था तथा अक्सर रात को भी जगा रहता था। He bequeathed to Makhan in properties his fishing rod, उसने अपनी मछली पकड़ने की छड़ी, his big kite and his marbles, अपनी बड़ी पतंग और अपने कंचे सब माखन को विरासत में दे दिए। इंडीड वास्तव में at this time of departure his generosity toward Makhan was unbounded. वास्तव में इस जाने के समय उसकी माखन के प्रति उदारता असीमित थी। When they reached Calcutta Phatik made an acquaintance of his aunt for the first time. जब वे कलकत्ता पहुँचे तो फटिक पहली बार अपनी मामी से मिला। She was by no means pleased with him unnecessary addition to her family. वह अपने परिवार में अनावश्यक बढ़ोतरी देखकर बिल्कुल भी खुश न थी। She found her own three boys quite enough to manage without talking anyone else. वह बड़ी मुश्किल से अपने तीन लड़कों का प्रबंध कर पाती थी।
And to bring a village lad of fourteen into their midst was terribly upsetting. और एक चौदह वर्ष के गाँव के लड़के का उनके बीच आ जाना बहुत अप्रिय था। Bishambar should really have thought twice before committing such a indiscretion. Bishambar को इस तरह की बात करने से पहले कम से कम दो बार सोचना चाहिए था। In this world of human affairs there is no worse nonsense than a boy at the age of fourteen. इस मानवीय संसार के झमेले में एक लड़का जिसकी उम्र चौदह साल है। He is neither ornamental nor useful. इससे बड़ी कोई बाधा नहीं हो सकती, न तो वह आकर्षक सजावटी होता है और न ही उपयोगी। It is impossible to shower affection on him as on a little boy. उसके ऊपर एक बच्चे की तरह प्यार बरसाना असंभव होता है। And he is always getting in the way. और वह हमेशा रास्ते में आता रहता है। If he talk with a child's lips he is called a baby and if he answer in a grown up way he is called impertinent. यदि वह एक बच्चे की तरह तुतलाता है तो उसे बच्चा कहा जाता है और अगर वह एक बड़े व्यक्ति की तरह व्यवहार करता है तो उसे अनुपयुक्त बताया जाता है। In fact any talk at all from him is resented. जो भी वह कहता है उसका विरोध किया जाता है। Then he is at the unattractive growing age. तब वह एक बदसूरत बढ़ती हुई उम्र में होता है। He grows out of his cloth with indecent haste. वह अपने कपड़ों की अपेक्षा बहुत तेजी से बढ़ता है। His voice grows hoarse and breaks and quavers. उसकी आवाज़ भारी होती जाती है। His face grows suddenly angular and unsightly. और वह अटक अटक कर कांपते हुए स्वर में गाने लगता है। It is easy to excuse the shortcoming of early childhood but it is hard to tolerate even unavoidable lapses in a boy of fourteen. बचपन की गलतियों को माफ़ करना आसान होता है, लेकिन चौदह साल के लड़के की गलतियों को सहन करना अनिवार्य होता है।
The lad himself becomes painfully self conscious. लड़का स्वयं दर्द से संकोची हो जाता है। When he talk with elderly people he is either utterly forward. जब वह बड़े लोगों से बात करता है तो या तो वह घबराहट में ढीठ हो जाता है या बेचैन होकर शर्माने लगता है। Or else so utterly shy that he seems ashamed of his very existence. या फिर उसे अपने अस्तित्व पर बहुत शर्मिंदगी होने लगती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें। Thank you for watching.